नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, रीट चौंतीस हज़ार पद पर विज्ञप्ति जारी करने को लेकर दोस्तों वीडियो में बात करने वाले हैं। रीट में क्या क्या बदलाव होने जा रहे हैं, ऑनलाइन फॉर्म कब से भरे जाएंगे रीट के लिए दोस्तों, और क्या क्या बदलाव बोर्ड के द्वारा किए जाएंगे दोस्तों, पूरी जानकारी वीडियो मिल जाएगी। तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देख लेना। साथ में अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि दोस्तों आपको रीट से संबंधित जानकारी सबसे पहले चैनल के माध्यम से प्राप्त हो सके। तो दोस्तों रीट के अभी आवेदन की जो प्रक्रिया है वो नए नियमों के साथ होगी। जी हाँ दोस्तों, शिक्षा मंत्री की तरफ से दो बड़े बयान दिए गए हैं। एक तो दोस्तों सरकारी शिक्षक बनने के लिए एक ही टेस्ट होगा, यानी कि एक टेस्ट फॉर्मूले पर सरकार यहाँ पर विचार कर रही है। आपको अब दो पेपर नहीं देने होंगे, सिर्फ रीट के आधार पर ही भर्ती कराई जाएगी। दूसरा दोस्तों इसमें जो बदलाव है वो है कि अस्थायी मेरिट दी जाएगी। जी हाँ दोस्तों, हम मेरिट बनाकर तय करेंगे कि आपका अस्थायी रूप से सिलेक्शन हो गया है। कोशिश करेंगे उसको अस्थायी अपॉइंटमेंट लेटर भी दें ताकि निराशा ना हो, यानी कि इसमें अस्थायी अपॉइंटमेंट लेटर दिया जाएगा जो इनके नंबर कम आएंगे, और बाकी छात्रों को दोस्तों इसमें परमानेंट भी भर्ती होगी, यानी कि ये अस्थायी भर्ती होगी। नई अध्यापक भर्ती की अधिसूचना जल्द जारी होगी, सूत्रों से अपडेट है। मलेश चारण की तरफ से ये ट्वीट किया गया है कि जल्द ही दोस्तों रीट की विज्ञप्ति जारी हो जाएगी। एक ही प्रस्ताव रखा गया कि एक ही पेपर हो। हालांकि ये थर्ड ग्रेड भर्ती को लेकर अपडेट है। ये देख सकते हैं, मंत्री दिलावर ने तृतीय श्रेणी शिक्षक भर्ती परीक्षा कराने का प्रस्ताव रखा है, एक ही परीक्षा। इससे पहले भी दोस्तों एक ही एग्जाम होती थी, लेकिन 2021 में जो पेपर कैंसिल हो गया था उसके बाद 2022 में दोबारा से दो पेपर कर दिए गए। तो ये भी एक बदलाव है दोस्तों। हालांकि अब देखना होगा कि रीट में एक पेपर होगा या दो। छात्रों की तो मांग है कि इसमें दो पेपर ही कंडक्ट कराए जाएं। अगर एक पेपर होता है तो दोस्तों इसमें एक और बदलाव किया जाएगा कि एक आपका जो पैटर्न है उसमें भी चेंजेस किया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, पैटर्न में अभी चेंज होगा क्योंकि एक पेपर के हिसाब से ही आपका पेपर बनाया जाएगा। पेपर का लेवल भी थोड़ा सा दोस्तों यहाँ पर टफ आपको देखने को मिलेगा। और भी काफ़ी सारे बदलाव हैं वो दोस्तों बोर्ड के द्वारा किए जाएंगे, जैसे कि सिलेबस में बदलाव होगा। 2022 के बाद दोस्तों कोई भी रीट पात्रता परीक्षा नहीं हुई है, तो अब जो रीट होने जा रही है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगी। तो शिक्षा मंत्री मंत्री जो दिलावर हैं दोस्तों और मुख्यमंत्री, इनकी मीटिंग भी हो चुकी है। आचार संहिता के बाद दोस्तों इन भर्तियों का क्रियान्वयन शुरू हो जाएगा। बाकी दोस्तों ऑनलाइन आवेदन आपके जून में ही भरे जाएंगे अगर भर्ती समय पर आती है अब तो पेपर आपका अक्टूबर नवंबर में हो जाएगा और उसी के हिसाब से आप तैयारी करें। बाकी दोस्तों अभी आप प्री की तैयारी करें, प्री के आधार पर ही भर्ती होने की संभावना है। सबके लिए एक ही पेपर किया जाएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।